Welcome to next exam. आज है 18 दिसंबर 2022 और 18 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में छठवां ब्यादगी तालुक साहित्य सम्मेलन कब आयोजित किया गया? तो अभी 16 दिसंबर को छठवां ब्यादगी तालुक साहित्य सम्मेलन आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये एक कन्नड़ साहित्य सम्मेलन है और ये कर्नाटक के हावेरी जिले में आयोजित किया गया है। अच्छा, दिसंबर में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस में लिख दिए हैं। एक बार वीडियो को पॉज करिए और दिसंबर के सारे इंपॉर्टेंट डे बिल्कुल सीक्वेंस में रिवाइज करिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने किस देश के नागरिकों को दस हजार यूएस डॉलर मूल्य के भारतीय रुपए नगद रखने की अनुमति दी है? तो अभी भारत सरकार ने श्रीलंका के नागरिकों को दस हजार यूएस डॉलर मूल्य के भारतीय रुपए नगद रखने की अनुमति दी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब श्रीलंका के नागरिक दस हजार यूएस डॉलर मूल्य के भारतीय रुपए यानी कि लगभग 8 लाख इंडियन रुपए नगद रख सकते हैं। अच्छा, नगद रखने से होगा क्या? आर्थिक संकट से जूझ रहे श्रीलंका को इससे मदद मिलेगी। अब श्रीलंका तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। अभी 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। श्रीलंका के उपन्यासकार सेहान करुणातिलका के उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है। चीन को पछाड़कर भारत श्रीलंका के सबसे बड़े ऋणदाता के रूप में उभरा है।
श्रीलंका ने देश में आने वाले पर्यटकों को लंबा वीज़ा जारी करने का फैसला किया है। अच्छा, श्रीलंका की बात है तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में पाक की खाड़ी है, इसे शुद्ध हिंदी में पाक जल डमरू मंडल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में व्हाट्सएप पे इंडिया के हेड ने इस्तीफा दिया है, उनका नाम क्या है? तो व्हाट्सएप पे इंडिया इसके हेड थे विनय चोलेटी, अभी इन्होंने इस्तीफा दे दिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थे अभी तक व्हाट्सएप पे इंडिया के हेड विनय चोलेटी, लेकिन अब इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रिलायंस ग्रुप ने कहा एफएमसीजी ब्रांड इंडिपेंडेंस लॉन्च किया? तो अभी रिलायंस ग्रुप ने गुजरात में एफएमसीजी ब्रांड इंडिपेंडेंस लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब गुजरात, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अभी अडानी न्यू इंडस्ट्रीज ने मुंद्रा में भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया है। गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है। जल जीवन मिशन के तहत शत प्रतिशत घरेलू नल कनेक्शन वाला राज्य गुजरात बना है। प्रधानमंत्री मोदी ने गांधीनगर में mission school of excellence launch किया है। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। सरदार सरोवर डैम है, नल सरोवर लेक है, थूल लेक है, कंकड़िया लेक है और खिजाड़िया लेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने इमर्जिंग अपॉर्चुनिटीज फंड लॉन्च किया है? तो अभी टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस ने इमर्जिंग अपॉर्चुनिटीज फंड लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? सौरभ अग्रवाल। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? नवीन तहलियानी। कौन है? नवीन तहलियानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रेहान अहमद किस देश के सबसे युवा क्रिकेटर बने हैं? तो रेहान अहमद ये इंग्लैंड के सबसे युवा टेस्ट क्रिकेटर बने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं रेहान अहमद, ये मात्र 19 साल के हैं और ये इंग्लैंड के सबसे युवा टेस्ट क्रिकेटर बने हैं। अभी पाकिस्तान के खिलाफ एक टेस्ट मैच में इन्होंने डेब्यू किया है। अब ये क्रिकेटर हैं तो अभी टी ट्वेंटी में 4000 रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी विराट कोहली बने। एक कैलेंडर वर्ष में 1000 टी ट्वेंटी रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी सूर्य कुमार यादव बने। और मुंबई ने हिमाचल प्रदेश को हराकर पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के लिए पंद्रह सूत्री रणनीति तैयार की है? तो अभी हरियाणा सरकार ने सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के लिए पंद्रह सूत्रीय रणनीति तैयार की। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। इसमें क्या है, हाईवे के किनारे आपने देखा होगा ढाबा बने होते हैं और ढाबा के लिए इलीगल कट बना लिया जाता है। इन सबको बंद किया जाएगा। हाईवे के किनारे जो गैर कानूनी ठेके खुले हुए हैं उनको भी बंद किया जाएगा। इस तरह से पंद्रह सूत्री रणनीति हरियाणा सरकार ने तैयार की है। अब हरियाणा, तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अच्छा, हरियाणा की बात है तो अभी हरियाणा की टीम ने 48वीं नेशनल जूनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। हरियाणा की क्रिकेट बधिर टीम ने टी ट्वेंटी राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 ट्रॉफी जीती। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कुरुक्षेत्र में किया जाएगा। इंडियन बायोलॉजिकल डाटा सेंटर का उद्घाटन हरियाणा में किया गया। India agri business best state award Haryana ने जीता। हरियाणा सरकार ने टीओएफआई कार्यक्रम शुरू किया। अच्छा, हरियाणा के मुख्यमंत्री ने ए उपहार पोर्टल और सीएम डैशबोर्ड लॉन्च किया। और हरियाणा सरकार ने पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य किया है। हरियाणा में खोली रेतान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बीर शिकारगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, चिलचिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और खप्परबास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट और बाईसैट ने कब तक वैश्विक स्तर पर इंटरनेट देने की साझेदारी की है? तो अभी माइक्रोसॉफ्ट और बाईसैट ने उपग्रह आधारित वैश्विक स्तर पर इंटरनेट देने की साझेदारी की और ये 2025 तक देने की साझेदारी की है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के गमोचा को जीआई टैग मिला है? तो अभी असम के पारंपरिक गमोचा को जीआई टैग मिला। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। इसे असमिया भाषा में गमोचा कहते हैं, हिंदी में गमछा कहते हैं। यह है असम का ट्रेडिशनल गमोचा, इसे अभी जीआई टैग मिला है। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अच्छा, अभी असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी। पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन सिलचर में किया गया। असम के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिशन की शुरुआत की है। ट्रेज बियॉन्ड फॉरेस्ट कार्यक्रम ये असम में शुरू हुआ।
कटी बिहू त्योहार ये असम में मनाया गया। अच्छा, असम में कौन कौन से त्योहार मनाए जाते हैं? कटी बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमुर, ये असम के प्रमुख त्योहार हैं। अच्छा, असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई, ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं, जिसमें से काजीरंगा नेशनल पार्क सबसे फेमस है। ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है और इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की राजधानी ने 2025 के बाद बनने वाले नए घरों के लिए सोलर पैनल को अनिवार्य किया है? तो जापान की कैपिटल टोक्यो ने 2025 के बाद बनने वाले नए घरों के लिए सोलर रूफटॉप पैनल को अनिवार्य किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब जापान तो ये है मैप में जापान, जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। और टोक्यो में कार्बन उत्सर्जन में कमी लाने के लिए ये किया गया है कि 2025 के बाद जो भी घर बनेंगे उनके लिए सोलर पैनल अनिवार्य होगा। अच्छा, जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? फुमियो किशिदा। अभी मालाबार एक्सरसाइज 2022 जापान में हुई। जापान ने समलैंगिक कपल के लिए साझेदारी प्रमाण पत्र योजना शुरू की है। जापान ने निहोन्सु के लिए जीआई टैग पाने के लिए आवेदन किया और जापान गर्भवती महिलाओं पर पुनर्विवाह प्रतिबंध हटाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सिंगापुर के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने यूपे ग्लोबल इन्वेस्टर समिट से पहले सिंगापुर के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब हस्ताक्षर उत्तर प्रदेश ने किए, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने रामायण और महाभारत सर्किट बनाने का निर्णय लिया है। 2023 खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी उत्तर प्रदेश करेगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने मथुरा वृंदावन को 2041 तक कार्बन न्यूट्रल टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाने की घोषणा की है। उत्तर प्रदेश के पहले डेटा सेंटर का उद्घाटन ग्रेटर नोएडा में किया गया। उत्तर प्रदेश में स्थित रानीपुर देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बना और केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश में तराई हाथी रिजर्व को मंजूरी दी है। उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एआईयू द्वारा जारी World wide cost of living index में कौन शीर्ष पर रहा? तो द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा world wide cost of living index जारी किया गया। इसमें न्यूयॉर्क टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। न्यूयॉर्क और सिंगापुर इस इंडेक्स में टॉप पर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने औपचारिक रूप से यूरोपीय संघ में शामिल होने के लिए आवेदन किया है? तो अभी कोसोवो ने औपचारिक रूप से यूरोपीय संघ में शामिल होने के लिए आवेदन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब कोसोवो ये क्या है? तो ये दक्षिण पूर्व यूरोप में आंशिक रूप से मान्यता प्राप्त एक देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में F I H Odisha hockey men's world cup 2023 का आधिकारिक भागीदार कौन बना है? तो अभी Tata steel F I H Odisha hockey men's world cup 2023 का आधिकारिक भागीदार बना। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और F I H Odisha hockey men's world cup ये 13 जनवरी से 29 जनवरी 2023 तक आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने नई पुस्तक ब्रेव हार्ट्स ऑफ इंडिया लिखी है? तो ब्रेव हार्ट्स ऑफ इंडिया ये पुस्तक लिखी है इतिहासकार विक्रम संपत ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी मानसी गुलाटी ने अपनी पुस्तक मिरेकल्स ऑफ फेस योगा का विमोचन किया। Nal Nada until we meet again नामक पुस्तक गौतम बोरा ने लिखी। विनिंग द इनर बैटल नामक पुस्तक सेन वॉटसन ने लिखी। फ्रांसीसी लेखक रेने नावा ने अपनी नई पुस्तक न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया का विमोचन किया। और हरदीप सिंह पुरी ने Delhi university celebrating hundred glorious years नामक पुस्तक लिखी है। तो ये बुक भी आपको याद रखनी है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता कौन बना? तो अभी रूस भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता बना। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में मैटे फ्रेडरिक्सन किस देश की फिर से प्रधानमंत्री बनी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh आरसी I N D R E S H R C. Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। INEXT exam always with you. Thanks for watching.